ओके, सो इस वीडियो में मैं आपको pamir knot बताऊंगा। पहले ये बता देता हूँ कि आ, pamir knot क्यों बताऊंगा। देखो एनसीईआरटी में काफ़ी कम दिया हुआ है और अच्छे से क्लैरिफाई नहीं किया हुआ कि कहाँ है कैसे है ना, तो इसलिए कन्फ्यूज़न होता है। तो pamir knot इतना दिया हुआ है, ठीक है, इतना बस दिया हुआ है pamir knot एनसीईआरटी में, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि pamir knot होता क्या है, pamir knot है क्या। उससे पहले यहाँ का आसपास का लोकेशन देख लेते हैं। तो ये है अपना इंडिया, ठीक है, इसका कैपिटल हो गया न्यू दिल्ली। देन ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान का कैपिटल हो गया इस्लामाबाद। ये अफ़गानिस्तान है, इसका कैपिटल हो गया काबुल। ये ईरान है, तो इसका कैपिटल लिखा नहीं है तो मुझे पता भी नहीं है, ऐसा नहीं है, इसका तेहरान है। यह है तुर्कमेनिस्तान, इसकी कैपिटल है अश्काबाद। और ये है उज़्बेकिस्तान, जिसकी यहाँ पर दिख रही है कैपिटल ताशकंद है। देन ये है किर्गिस्तान, जिसकी कैपिटल है बिश्केक। और देन ये है आपका तजाकिस्तान, तजाकिस्तान का दुशानबे है, ठीक है, कैपिटल। इसकी कैपिटल इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चाइना की सभी को पता होगा, बीजिंग है, ठीक है। और ये है आपका कजाकिस्तान, ठीक है, ये है कजाकिस्तान जिसका कैपिटल है नूर सुल्तान। तो ये अभी अभी याद किया आपको पढ़ाने के लिए, ठीक है। हाँ, तो इसका कैपिटल क्या है, नूर सुल्तान है, ठीक है। अब देखते हैं pamir knot क्या है। देखो नॉट का मतलब होता है गठान, ठीक है, नॉट का मतलब क्या होता है, गठान। तो गठान का कैसे मतलब निकलता है यहाँ पे, ऐसा लगता है कि ये जो भी रेंजेस दिख रही हैं, ठीक है, ये जो भी रेंजेस हैं, ऐसा प्रतीत होता है कि ये यहाँ से सारी निकलती हुई दिख रही हैं। दूसरी भाषा में क्या बोल सकते हैं, ऐसा लगता है कि ये सारी यहाँ पर ख़त्म होती दिखती हैं, मतलब या तो कन्वर्ज होते दिखती हैं यहाँ से, या तो यहाँ से इमर्ज होते निकलती हैं। मतलब ये तो इनका ऐसा लगता है कि यहाँ से निकल रही हैं, या तो ये यहाँ से लगता है कि यहाँ पर आके जुड़ रही हैं, ठीक है। तो ये एरिया को देखते हैं। पहली बात, pamir ganth या pamir knot जो है वो है कहाँ पर, तजाकिस्तान में, मेनली तजाकिस्तान में है। और इसके अलावा कहाँ कहाँ फैला हुआ है, किर्गिस्तान में फैला हुआ है, चाइना में फैला हुआ। देखो ये वाला जो मैंने बनाया ना डिमार्केशन, ये जो बाउंड्री बना के रखी है, इतने में फैला हुआ है। तो कहाँ कहाँ है, कजाकिस्तान में पूरा का पूरा, पहली बात तो तजाकिस्तान में है, देन किर्गिस्तान में है, देन आपकी चाइना में है, देन ये है कहाँ, अफगानिस्तान में है, और आ, इतने में ही है। याद रखना ये पाकिस्तान और इंडिया में नहीं है, ये पाकिस्तान और इंडिया में नहीं है। तो कौन कौन सी रेंजेस इससे निकलती दिखती हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है ना। तो जो यहाँ पे बता रहा हूँ याद रखना, पेपर में जो क्वेश्चन बनता है कैसे बनता है कि pamir knot से कौन कौन सी रेंजेस इमर्ज होते दिखती हैं या निकलती हुई दिखती हैं या कन्वर्ज होते दिखती हैं या मिलती हुई दिखती हैं, ठीक है। तो देखो कौन कौन सी, हिंदुकुश जो कि कहाँ पर है, अफगानिस्तान में, याद रखना हिंदुकुश भी याद रखना है कि कहाँ है, अफगानिस्तान में। देन हिमालय, ठीक है, देन Karakoram जो कि दोनों इंडिया में है, अक्साई चीन वाले एरिया में और यहाँ पीओके वाले एरिया में। देन कुनलुन जो कि चाइना में है, Tian Shan जो कि किर्गिस्तान में है। तो केवल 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 ये पांच ही निकलते दिखती हैं। इनके अलावा आपको यहाँ पर कंफ्यूज करने के लिए अलाई माउंटेन दे सकता है, तो अलाई या अलाई माउंटेन ये याद रखना, अलाई जो पहाड़ियाँ हैं, पहाड़ी पर्वत श्रेणी है, वो पामीर का पार्ट है, ना कि ये मिलती हुई दिखती है ना। यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए कह सकता है लद्दाख है, जास्कर है, नहीं, याद रखना लद्दाख जास्कर Karakoram का पार्ट, एक्सटेंडेड पार्ट माना जाता है या ट्रांस हिमालय का पार्ट माना जाता है। तो जो मैं बता रहा हूँ केवल उतनी ही पेपर में आएंगी और यही याद रखना है, इसके अलावा कुछ भी निकलती हुई नहीं दिखती हैं, इसलिए याद रखना Tian Shan, Kunlun, Karakoram, हिमालय और हिंदकुश, ये निकलती हुई दिखती हैं कहाँ से? Pamir knot से। अब Pamir knot क्या है? देखो Pamir knot अपने आप में यहाँ पे श्रेणी है, ठीक है। pamir mountain है यहाँ पे, ऐसे ऐसे करके माउंटेन है, जैसे हिमालय माउंटेन है ना, ऐसे यहाँ पे पामीर है, ठीक है। लेकिन ऐसा लगता है कि ये सारी की सारी यहाँ जाकर मिल रही हैं, इसलिए इसे नॉट बोल दिया गया। मतलब ऐसा लगता है कि ये सारी इससे बंधी हुई हैं, तो गठान होता है ना, इसलिए गठान बोला गया। तो यहाँ पे pamir ka pathar भी है, याद रखना तजाकिस्तान में pamir ka pathar भी है, पामीर पर्वत श्रेणियाँ भी हैं, ठीक है, ऐसे पर्वत श्रेणियाँ भी हैं पामीर, और वो इतने एरिए को मेनली कवर करती हैं, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान को कवर नहीं करती हैं, बाकी ये जितने एरिया में दिख रहा है ना इतने एरिया को कवर करती हैं। तो होपफुली समझ में आ गया कि Pamir knot क्यों कहते हैं। और ये यहाँ पे pamir ka pathar भी है, pamir mountain भी है, पामू, पामीर पर देखो कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ से अलाई माउंटेन आपको दे सकता है कि ये पार्ट है, तो नहीं, तियान शान का देखो अलाई माउंटेन हो सकता है, तियान शान का भी पार्ट बोला जाता है, ठीक है। तियान शान का ये माना जाता है एक्सटेंशन, ठीक है। और माना जाता है कि जो अलाई माउंटेन है ये तजाकिस्तान और किर्गिस्तान की बाउंड्री को बनाता है, तो ये याद रखना है। यहाँ पे सुलेमान किरथार रेंजेस हैं, दो रो-, रे-, दो यहाँ पे श्रेणी दो हैं, तो ये देखो सुलेमान किरथार हो गया, लद्दाख हो गया, इधर जास्कर हो गया, इधर अलाई। ये, ये दे सकता है कि आपको ऑप्शन में कि क्या ये भी निकलती हुई दिखती हैं, इमर्ज होते दिखती हैं, कन्वर्ज होते दिखती हैं, तो नहीं, बस कन्वर्ज होने में इन्हीं का नाम याद रखना है, तियान शान, Kunlun, Karakoram, Hamalaya, Hindukush. और इन सब की प्लेस तो मैंने बता ही दिया कि कहाँ कहाँ है, ठीक है। होपफुली ये समझ में आ गया होगा आपको।